तो कैसे हैं सभी भाई? आज मैं काफी टाइम बाद लगभग एक से डेड़ साल बाद अपना गाना एक निया गाना मलब तयार किया है तो उसे रिकॉर्ड करने जा रहा था और उसके लिए मैंने म्यूजिक लगब लगब तयार है हमारे सर ने म्यूजिक पूरी तयार कर दी है जो भी करना था बिल्कुल रेड़ी है और आज रिहलसल करने आया हूं मैं और उसके बाद में कल आई थिंग इसके रिकॉर्डिंग करनी है तो अभी म्यूजिक जैसा कि आप देख रहे हो बिल्कुल रेड़ी है रेफरेंस वाइस हो चुकी है अब म्यूजिक बिल्कुल रेड़ी है हमें बस रिकॉर्ड ही करना है तो भाईया ट्यून इन और बहुत जल्दी लेकर के आ रहा हूं यह वाला गाना कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है कुमार विश्वास जी का एक म्यूजिकल वे में दोस्तों जो मैं छोटा था तो यह कुमार विश्वास जी की यह प्यारी सी कबता बहुत ज़्यादा गुन गुनाता था और मेरे दिल में यह था कि मैं किसी न किसी दिन इस पे एक अच्छा सा सॉंग टाइप का मैं बना करके इसको गौँ तो अट लास्ट सर ने मेरे कहा कि दीपक मैं एक ट्रैक बना रहा हूँ अगर आप चाहो तो उस पे गाना गा सकते हो मैंने कहा कि सर कौन सा ट्रैक है तो उन्होंने कहा कि कोई दिवाना कहता है कोई पागल समझता है ये बहुत ही प्यारा सा ट्रैक है तो अमने कहा सर एक बार जरा सुनाई हो वाकई में जब मैंने सुना इस ट्रैक को सुना तो बिल्कुल मेरे दिल में आ गया कि नहीं ये गाना मुझे गाना ही चाहिए बहुत ही प्यारा सा ट्रैक था तो इस गाने को मैंने गाने के लिए डिशाइड किया और इसे लगबख तीन दिन हुआ है मैं प्रेक्टिस कर रहा हूं इस प्यारी सी कंपोजिंग को मुजिक दिया है श्रीहेम सिंग जी ने और इसे गाया हमने है तो दोस्तों बहुत ही जल् बन जाएगा या मेकिंग होगी तो तब भी मैं इसका एक वीडियो बना करके आपके लिए अप्लोड करूँगा तो आप जरूर देखिएगा इस गाने को मगर धर्ती की बेचैनी को बस बाद समझता है मैं तुझसे दूर कैसा हूँ तु मुझसे दूर कैसी है ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है झाल झाल